Hi, welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number 5, construct a rhombus with side 6 centimetre and one diagonal 8 centimetre, measure the other diagonal. देखिए, rhombus के यदि एक साइड दे दिया है तो हम जानते हैं कि rhombus के ऑल sides क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, इसलिए all the four sides of this rhombus are given 6 centimetre and one diagonal दे दिया है 8 सेंटीमीटर। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर एक रफ डायग्राम ड्रा करेंगे। ओके, तो हमने ये रफ डायग्राम ड्रा कर लिया, यहाँ पर हम इसको लेवल कर देते हैं। ओके, सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर हम पहले एसी diagonal ड्रा करेंगे, उसके बाद ऑल sides. ठीक है, तो बहुत आसान है इसमें, पहले हम एसी ड्रा करेंगे और एसी ड्रा करने के बाद अभी बताते हैं आपको क्या करेंगे। ओके, तो हमने यहाँ पर एसी जो है 8 सेंटीमीटर ड्रा कर लिया है, तो यहाँ पर लेवल कर देते हैं ए एंड सी। ठीक है, अब देखिए ए को सेंटर मान करके 6 सेंटीमीटर के रेडियस लेकर के एक ऊपर आर्क खींचेंगे और एक नीचे आर्क खींचेंगे, मींस ए के साथ दोनों एक ही बार हम आर्क खींच लेंगे, नीचे भी और ऊपर भी। उसके बाद सी को सेंटर मान करके 6 सेंटीमीटर के रेडियस लेकर के ऊपर भी आर्क खींचेंगे और नीचे भी। जो ऊपर इस एसी diagonal के ऊपर जो आप आर्क खींचेंगे जब, तो यहाँ पर जहाँ पर इंटरसेक्शन होगा दोनों आर्क्स का, तो वो पॉइंट मिलेगा डी, और एसी diagonal के नीचे जो इंटरसेक्शन होगा वो मिलेगा पॉइंट बी। ठीक है, चलिए यहाँ पे कर लेते हैं। ओके, तो अब हमने यहाँ पर एसी के ऊपर दोनों आर्क्स को इंटरसेक्ट करवा लिया है। यहाँ पर हो जाएगा आपका डी और नीचे जो आर्क्स कटे हुए हैं यहाँ पर हो जाएगा बी। ठीक है, अब A D and C D को ज्वाइन करेंगे एंड ए बी और सी डी को भी ज्वाइन करेंगे। ठीक है, ओके, तो अब हमने यहाँ पर ज्वाइन कर लिया है, तो हमारा ये बन चुका है rhombus. हमें अब लास्ट में यहाँ पे, यहाँ पे मेजर करना है, मेजर द अदर diagonal. तो हम बी डी को मेजर कर लेते हैं और देखते हैं कि एग्जैक्ट वैल्यू कितनी आ रही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, खुद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जीरो से मैं लेकर के यहाँ पर जो मेजर कर रहा हूँ तो आपको दिख रहा है 8 पॉइंट, आप देख सकते हैं यहाँ पर 8.5, 8.9 मीन्स 9 सेंटीमीटर के आसपास आ रहा है, 8.9 के आसपास, 8.9 या 8.8 होगा। तो एग्जैक्ट यदि हम थोड़ा अच्छे से देखें, यहाँ पर पोजीशन सही है, ओके, यहाँ पर भी पोजीशन सही है, मीन्स 8.9। सो यहाँ पर हो सकता है वैल्यू ऑफ, वैल्यू नहीं, लेंथ ऑफ So length of BD is equal to 8.9 centimetre and this is approximate value, ठीक है, ये आपका एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, ये आपका अप्रोक्सीमेट वैल्यू है। सो 8.9 सेंटीमीटर आपका आ रहा है। अच्छा, हमें यदि वेरीफाई करना हो कि सच में ये 8.9 ही सेंटीमीटर होगा तो हम यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं। देखिए, जब हम rhombus की बात करते हैं तो rhombus में हमें ये चीज़ देखने को मिलता है, ध्यान दीजिएगा, ये AC यदि 8 सेंटीमीटर है, यदि हम AC को यहाँ पर लिख लेते हैं, सब लेवल कर देते हैं 8 सेंटीमीटर, तो 8 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम इसको यदि ड्रा करें इसके diagonal को, अदर diagonal को, तो अदर diagonal को हम ले लेते हैं ब्लू कलर में, ओके। यदि हम अदर diagonal ड्रा करते हैं तो यहाँ पर ये दोनों जो है 90 डिग्री पे कट करते हैं, ठीक है, ये हमें पता है। अब जो है, और एक और बात हम जानते हैं कि इसके diagonals जो हैं बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को इस पॉइंट पर, तो ये जो लेंथ होगी वो उस पूरे का BD का जो है आधा होगा। खैर हमें ये पता नहीं है, ठीक है, 8.9 हमें तो कंस्ट्रक्शन करने के बाद पता चला ना, तो मान लीजिए कि अभी पता नहीं आपको कि ये लेंथ कितना है, तो अब इसको मान लीजिए कि x है, लेकिन आपको पता है कि ये OC, यहाँ मान लीजिए पॉइंट जो है O है, तो OC लेंथ पता है आपको 4 सेंटीमीटर होगा, क्योंकि बाइसेक्ट करता है तो ये पूरा AC जो है 8 सेंटीमीटर है, तो ये आधा करेंगे तो 4 सेंटीमीटर मिलेगा। और ये लेंथ तो पता ही है side of this 6 centimetre, ठीक है, और ये आपका बन गया है राइट एंगल triangle. यदि आप यूज करेंगे ये formula, height square plus base square means 4 square is equal to 6 square, तो यहाँ से x की वैल्यू मिल सकती है। X की वैल्यू मिलेगी एक्स स्क्वायर इक्वल टू मिल जाएगा 6 square means 36 minus 4 square means 16, minus करेंगे आपको मिलेगा 20, मीन्स x इक्वल टू मिलेगा स्क्वायर रूट ऑफ 20। तो स्क्वायर रूट ऑफ 20 क्या होता है, देखिए 4 से आगे ही होगा, 4 से बिल्कुल आगे होगा, क्योंकि सिक्सटीन पॉइंट सिक्सटीन पे आ जाता है 4, तो 20 का निकालेंगे यदि स्क्वायर रूट तो 4 पॉइंट समथिंग आएगा का स्क्वायर रूट 4.47, 4.47, ओके। तो इसका स्क्वायर रूट जो आ रहा है वो 4.47 आ रहा है, ठीक है, इसका स्क्वायर रूट आता है 4.47। तो देखिए मतलब कि x की वैल्यू आ रही है 4.47, तो ये दूसरा वाला जो x यदि ऐड करेंगे 4.47 में तो क्या मिलेगा, 4.47 प्लस 4.47 इन सेवन सेवन फोर्टीन का 4, 1 carry over and 44819 and point four four eight, means 8.9 approximate value आपको मिल जाएगा, ठीक है, 8.9 इसलिए मैंने यहाँ पर अप्रोक्सीमेट वैल्यू लिखा है। यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और लाइक यदि नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा यदि आपको अच्छा लगा तो, और अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं। Thank you so much again, bye.